हलो फेंड स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चाहेंग ज्यान प्लस पर उत्र प्रदेश में भड़ी भरती होने जा रही है जी हैं प्रदेश में बड़े पैमाने पर बावों की भरती होने जा रही है जिस में करीग 4,000 पद हैं जिसकी की भरती लगबग से अगर आप चैनल पर पहली बारें चैनल को सब्सक्राइब तद अबेला इकन को प्रेस करना मत भूलेगा इसी तरह की लेटेस्ट अब्रेट पाने के लिए चलिए आगे वरते हैं तो यहां पर आप ख़बर देख सकते हैं मादमिक सिच्छा और स्वास्त विभाग में होग जैसे पहले होती थी इंटर्यू आदिके मादम से और स्वास्त विभाग में उतर प्रदेश अधीनत सेवा चैन आयोग पहले की तरह बरतियां करता रहेगा प्रदेश में सहायता प्राफ्त विद्यालियों में 3000 और स्वास्त विभाग में करीब 1000 लिपकों के पत पर भरती होगी इसके लिए दोनों विखाग में कवायत तेज कर दी है माद्मिक विद्यालियों में करीब ती नजालिपकों की भरती का प्रस्ता विखाग ने तयार किया है प्रारम्विक आहता परिच्छा में 50% अंक प्राप्त करने वाले अभरती इस्पत के लिए आवेदन कर सकेंगे बरती के लिए प्रतेक विद्याले के प्रमंदक की अध्यस्ता में समीती कठित की जाएगी इसमें D.I.O.S. वासिवा योजन विखाग के प्रतिनी दी भी सामिल होंगे आवेदन के बाद टंकड परिच्छा ली जाएगी इसमें पास होने वाले पास होने वालों का साच्छातकार होगा P.E.T. वा साच्छातकार के अंकों पर मेरिट तयार होगी स्वास्त विखाग के लिपिक संवर्ग में 989 कनिस साइकों की भरती के लिए उत्तर प्रदेश अधिनस सेवाचेन आयोग की प्रक्रिया सुरू हो गई है विभाग के निदेशक प्रसासक प्रसासन डाक्टर राजा गणपती आर द्वारा भेजे गए भरती प्रिस्ताम बताया गया है कि 313 अनारचित अंसूचित जाति के 232 अंसूचित जन्जात के लिए 26 वा अनपिशावर के लिए 263 वा आर्थिक रूप से कमजोर वर के लिए 145 पत आरचित है इसके लिए सच्छिक योगता इंटर्मीडियेट या उसके समकच हिंदी टंकड में 25 सब्द प्रतिमिनट वा अंग्रेजी में 30 सब्द प्रतिमिनट अनिवार है साथ ही टुपल सी की मानता या इसके समकच कोई प्रमापत लेना जरूरी है इसी प्रकार NCC वा सेना में दो साल की जो रखें है योगता उनके पा अधिमानी आरता रखी गई है तो इस प्रकार से 4000 पदों का प्रस्ताव भेजा गया है लिपको मादमिक विद्यालियों में लिपकों की भरती का प्रस्ताव जो कर दिया गया है उमेद है कि ये भरती आपको अगले सब्ता तक देखने को मिल जाएगी वहीं जो स्वास्त व्याक की है ये उतरवदेश अधिनस्त सेवाचेन आयोग को भेजा गया है तो ये आयोग अपने हिसाब से भरती करेगा अगर हम यूपी अधिनस्त की बात करें तो करीब 8000 से अधिक पतों का जुनियर एसिस्टेंट के अधिक पतों का अधियाचन आयोग को मिल चुका है जिसकी भरती आयोग करेगा या नहीं करेगा ये तो वक्त ही बताएगा लेकिन अधियाचन काफी बड़ी मातरा में आयोग को मिले है तो ये रही बड़ी अपडेट आपके लिए इस वीडियो में इतना ही मिलेंगा अगली वीडियो में तब तक के लिए जैन जैवारत